Hi, my name is Arshi Khan और मेरे साथ है doctor Rahul sir and welcome to another video, जहां पे हम बात करने वाले हैं कि हमने जैसे लास्ट टॉपिक में डिस्कस किया था कि कितनी सीट्स हैं MP में NRI कोटे की, और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कितना फीस स्ट्रक्चर लगता है और किस रैंक पे वो सीट्स आपको मिल सकती है अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो।
सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है आरसी मैम आज का, और वो है कि किस रैंक पर ओपनिंग हुआ और कौन सी रैंक पर क्लोज हुआ। ओपनिंग रैंक का मतलब है जहां पर फर्स्ट सीट NRI की उस रैंक पर ऑप्ट की गई उस कॉलेज में, और क्लोजिंग रैंक का मतलब है कि लास्ट सीट उस कॉलेज की इस रैंक पर मिली। तो हम लोगों ने पूरा एनालिसिस करने के बाद सारे प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में जो NRI की सीट है वो पहली सीट किस रैंक को मिली है और लास्ट सीट किस रैंक को मिली है इसको लेके आए हैं। साथ ही साथ में हम लेके आए हैं आपके लिए कि वहाँ का फीस स्ट्रक्चर क्या होने वाला है। ये जो फीस स्ट्रक्चर हम लोगों को आप लोगों को हम बताने वाले हैं वो डॉलर में होगा। तो ये फीस डिपेंड करेगी कि उस समय डॉलर का रेट क्या चल रहा है, उसके अकॉर्डिंग आप कैलकुलेट करके रुपीस में इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यही सारी बातें आपको इस वीडियो में देखने वाली है। और अगर आप NRI में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा एंड तक आपको देखना है,
वैसे अगर हम बात करें तो कुछ साल पहले ये था कि अगर आपका वहाँ पे कोई ब्लड रिलेशन है तो ही आप इस सीट को ले सकते हैं, बट अब ऐसा नहीं है। अगर आपका कोई गार्जियन है, कोई अंकल है, ब्लड रिलेशन नहीं है और वो रेडी हैं आपको स्पॉन्सर करने के लिए, तो भी आप इस सीट को ले सकते हैं, बट आपका थोड़ा सा बजट होना हायर साइड होना चाहिए।
तब भी आप
काउंसलिंग के टाइम पे आपको काउंसलिंग भी बताई जाएगी। तो अब हम स्टार्ट करते हैं, फीस क्या है और किस रैंक पे मिलेगा।
और हाँ, तो अगर मैं बात करूं तो सबसे पहला जो कॉलेज है वो है चिरायु मेडिकल कॉलेज, और ये चिरायु मेडिकल कॉलेज भोपाल में है। अगर इसकी NRI seat की बात करें तो 23 NRI seats हैं इसमें, और इसमें जो फर्स्ट रैंक फर्स्ट सीट मिला है वो
78,672 पे,
78,672 वाले बच्चे ने पहली सीट उठाया है, और लास्ट सीट है 4,63,358।
ये तो बहुत ज़्यादा है सर।
हाँ एग्जैक्टली, इसलिए मैंने बताया कि अगर आपके नंबर 250 नंबर भी हैं, 250 मार्क्स भी हैं, तब भी आपको NRI मिल जाएगा। और ये तो चिरायु की पोजीशन है, नीचे की कॉलेजेस हम और बात करेंगे तो और नीचे तक ये रैंक तक मिला है NRI
अगर हम $35,000 की बात करें तो it is approximately 26 lakh के आसपास ईयरली आपको फीस पड़ेगी।
एग्जैक्टली। और 4.5 ईयर की फीस आपको पे करना होगा। तो ये लमसम 1 CR से एबव जाएगा बजट। आप अपना कैलकुलेट बजट कर लें और उसके बाद आप अगर लेना चाहते हैं तो काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करें।
नेक्स्ट जो कॉलेज है वो है इंडेक्स मेडिकल कॉलेजेस। हमने बताया था कि इसमें सबसे ज़्यादा सीटें हैं, 38 सीटें हैं, पर इसका जो पहला ओपनिंग रैंक है वो 1,56,866 है और इसका जो लास्ट रैंक है वो 5,10,911 है।
38
इस रैंक पर ये लास्ट सीट मिला था और इस बार भी ये लगभग इसी रैंक पर जाएगा। जो डॉलर है वो अपना $35,000 है। अगर मैं बात करता हूँ नेक्स्ट तो LN medical college Bhopal, इसका जो फर्स्ट सीट था वो 63,488 पर पहला सीट उठा था और जो लास्ट है वो 5,38,136 पर इसका लास्ट सीट NRI का गया है। इसकी भी फीस जो है वो $35,000 है। अगर मैं फीस की बात करूं तो सबसे कम जो फीस है वो है अपने RD गार्डी और पीपल्स मेडिकल कॉलेज की। मैं यहाँ पर क्लियर कर दूं, ये सारी फीस स्ट्रक्चर मैं 2020 का आप लोगों को बता रहा हूँ। 2021 में अभी तक कोई नोटिस नहीं आया है कि फीस बढ़ेगा कि नहीं। हो सकता है at a time of counselling में शायद कुछ बढ़ के आ जाए तो, पर अभी तक कुछ क्लियर नहीं है, तो यही फीस माना जाएगा। अगर मैं बात कर रहा हूँ पीपुल्स कॉलेज की, तो इसकी जो फर्स्ट सीट है वो 1 लाख के आसपास पे गई है और अगर इसकी लास्ट सीट की मैं बात कर लूँ तो 4,63,141।
और $25,000 ईयरली इनकी फीस है। एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये सारा जो प्रोसेस है, राइट, इसके लिए आपको डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, सेंट्रलाइज काउंसलिंग प्रोसेस है जिसके थ्रू आप जा सकते हैं। और कोई अच्छा स्टेट के थ्रू जाएंगे,
नहीं मैम, इसमें स्टेट के थ्रू आप जाएंगे। वो एग्जैक्टली आपको MP की स्टेट काउंसलिंग से ये सीटें मिलेंगी।
स्टेट काउंसलिंग के थ्रू, बट काउंसलिंग के थ्रू ही आपको ये मिल सकती हैं। तो आपके दिमाग में अगर बहुत सारे सवाल हैं या फिर कुछ और आप स्पेसिफिकली जानना चाह रहे हैं तो उसके लिए नीचे एक प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म भी दिया हुआ है, अगर आप चाहते हैं तो आप उसको फिल करके भी डिटेल्स ले सकते हैं। और उसी के साथ साथ हम RD गाड़ी medical college Ujjain का देखें तो,
medical college, हाँ, 99,3515 पर ये ओपनिंग सीट रैंक था। जो क्लोजिंग रैंक है वो 5,24,308 था। डॉलर्स की अगर मैं बात करूं तो $25,000 है। मतलब अगर फीस की मैं बात करूं तो RD गाड़ी और पीपुल्स है, इसमें थोड़ा सा कम फीस है
पर हम ये लास्ट कॉलेज डिस्कस करने से पहले कहीं ना कहीं ये कॉलेजेस वही बच्चा ले सकता है जिसकी पेइंग कैपेसिटी है, वो ड्रॉप नहीं लेना चाहता है, एनआर डॉक्यूमेंट्स हैं, राइट, डॉक्यूमेंट्स है, पेइंग कैपेसिटी है, मार्क्स कम है, उम्मीद नहीं लग रही कि मैं और ज़्यादा स्कोर कर सकता हूँ, तो कहीं ना कहीं वो इस सीट्स के लिए ऑप्ट कर रहे हैं।
और इसके पास NRI के डॉक्यूमेंट्स हैं, हाँ, तब वो आप चलिए एलिजिबल है। एग्जैक्टली। अगर मैं लास्ट कॉलेज की बात करूं तो अमलतास कॉलेज जो कि देवास में है, नया कॉलेज है जिसकी ओपनिंग रैंक 1,10,000 के आसपास है। अगर मैं क्लोजिंग रैंक की बात करूं तो 5,31,000 के आसपास इसकी क्लोजिंग रैंक है और जो इसका फीस स्ट्रक्चर है वो $30,000 पर ईयर है।
तो ये था, ये सारे कॉलेजेस, उनका फीस स्ट्रक्चर किस रैंक पे मिलेगा, हमने वैसे लास्ट वीडियो में भी डिस्कस किया था। इसमें मैं बता दूं कि let's say अगर आप MP के हैं, डोमिसाइल हैं, तो आपको let's say 595 पे कोई कॉलेज मिल रहा है तो NRI में 250 पे भी मिल जाता है अगर आप इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मीट कर रहे हैं तो। ये कहीं ना कहीं इतना ज़्यादा डिफरेंस है मार्क्स का, और वो डिफरेंस कहीं ना कहीं फीस भर के मतलब अगर है तो वो आप कहीं ना कहीं कर सकते हैं, एडमिशन ले सकते हैं।
एडमिशन ले सकते हैं।
तो ये था video NRI cut off पे और फीस पे।
Fees.
बाकी हम और भी स्टेट और भी काउंसलिंग के बारे में इस चैनल पे डिस्कस करते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, do not forget to subscribe. बाकी यार वीडियो को शेयर करना नहीं भूलना है अपने दोस्तों के साथ, और ऐसी वीडियोस के लिए बने रहना है 100 Percentile के साथ।